हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। I hope आपकी jee main JEE advance की तैयारी जो है वो अच्छी चल रही है। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम टाइप देखने जा रहे हैं Complex Numbers की। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले आ चुका है और ये प्रॉब्लम टाइप जो है वो very very important problem type आप कह सकते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर में, क्योंकि, अ, बहुत सारे लोग होते हैं जिनको नहीं आता है कि ऐसे क्वेश्चंस को कैसे हैंडल करना है। तो क्वेश्चन आपके सामने है, आपको हो सकता ना आता हो, मैं आपको थोड़ी थ्योरी का बैकग्राउंड दे देता हूँ कि ऐसे क्वेश्चन को कैसे हैंडल करते हैं, and then we'll see how we are going to solve this question. तो सबसे पहले आपको ये देखना पड़ेगा, एक सर्कल की इक्वेशन होती है कॉम्प्लेक्स नंबर में, हो सकता आपने पढ़ी हो, हो सकता आपने ना पढ़ी हो, तो एक बार उसको देख लीजिए, मैं करवा देता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए alpha alpha Z conjugate plus B, ऐसी दिखने वाली जो इक्वेशन होती है वो सर्कल को रिप्रेजेंट करती है। सबसे पहले आपको ये समझना है कि that this will represent a circle, Z Z conjugate, alpha conjugate Z, alpha Z conjugate, basically ये एक दूसरे का, अ, कॉन्जुगेट है। अगर देखा जाए तो ये वाला जो पोर्शन होता है, इतना पोर्शन, ये आपका स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन कहलाता है। बट चलिए अभी हम स्ट्रेट लाइन डिस्कस नहीं करेंगे, अभी हम सर्कल की बात कर रहे हैं। तो जो बी होता है वो एक रियल नंबर है, अल्फा आपका कॉम्प्लेक्स है, जेड तो कॉम्प्लेक्स है ही, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहला स्टेप आपका ये होता है कि आपको कॉफिशिएंट जो है जेड जेड कॉन्जुगेट का, ठीक है, उसको वन बना लेना है, ठीक है। इसको आपको करना है मस्ट, तभी आप सेंटर और रेडियस निकाल पाएंगे, जो मैं मेथड बताने जा रहा हूँ उससे। अभी हम इसके प्रूफ पे नहीं जा रहे हैं, ठीक है, we are just trying to understand. I hope आपने थ्योरी पढ़ रखी है, नहीं भी पढ़ी तब भी आप इतनी नॉलेज से इसको कर पाएंगे। तो सेंटर क्या होता है, सेंटर बेसिकली आपका जो इस सर्कल का सेंटर बनेगा ना और एक रेडियस बनेगी, वो बनेगा minus the coefficient of Z conjugate. Z conjugate का जो कॉफिशिएंट है ना, जैसे ये आ गया अल्फा है तो उसका नेगेटिव, तो minus of alpha is going to be your centre, ठीक है। सर्कल का सेंटर क्या होगा, माइनस ऑफ अल्फा। और सर्कल की रेडियस क्या होती है, सर्कल की radius will be basically alpha और अल्फा कॉन्जुगेट का प्रोडक्ट कर दें और माइनस बी कर दीजिए, उसका रूट ले लीजिए, ठीक है। अल्फा अल्फा कॉन्जुगेट का product minus B, that will be the radius of this particular circle, ठीक है। तो ये आ गई आपकी रेडियस और आपका सेंटर। तो अगर आपको ऐसी इक्वेशन दे रखी है तो अब आप सर्कल का सेंटर और रेडियस सीधा-सीधा बता सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक क्वेश्चन ले लेता हूँ, लेट्स टेक, uh, समझाने के लिए कि सेंटर वगैरह क्या होगा, जस्ट उसके लिए ना, इसको मैंने टू माइनस थ्री आयोटा बोल दिया मान लीजिए, और ये मेरा जेड आ गया, प्लस यहाँ पे टू प्लस थ्री आयोटा बोल देते हैं इसको, और इसको जेड कॉन्जुगेट बोल देते हैं, और यहाँ पे आपके पास लेट से माइनस ऑफ, अ, फाइव कर देते हैं हम, इक्वल टू ज़ीरो कर देते हैं, मान लीजिए ऐसा है, ठीक है, that, this, this is given to you. अब इसको देख के सबसे पहले आपको पता चलना चाहिए कि ये क्या है, ये एक सर्कल है, इसका सेंटर क्या होगा, इसका सेंटर होगा ये जेड कॉन्जुगेट के कॉफिशिएंट का नेगेटिव, तो minus two plus three iota, that is going to be the centre. तो ये कितना बन गया, माइनस टू माइनस थ्री आयोटा। तो बेसिकली कोऑर्डिनेट सिस्टम में देखें तो minus two comma minus three हो गया। और रेडियस की बात करें तो radius is nothing but the product of alpha alpha conjugate, ठीक है, इन दोनों का प्रोडक्ट। तो वो अल्फा अल्फा कॉन्जुगेट का प्रोडक्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा, बेसिकली मॉडुलस का स्क्वायर ही बनेगा ना। तो ये बन जाएगा आपके पास चार प्लस ये बन जाएगा आपके पास नाइन और माइनस ऑफ माइनस फाइव, है ना। तो ये कितना हो गया थर्टीन, थर्टीन और फाइव एटीन, तो root eighteen that is going to be your radius, जिसको कि हम क्या बोल सकते हैं, थ्री रूट टू बोल सकते हैं। तो ये आपके सर्कल की रेडियस रहेगी और ये आपके सर्कल का सेंटर रहेगा। नीडलेस टू से कि अगर आपके पास यहाँ पे alpha alpha conjugate minus B की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो रही तभी आपको एक रियल सर्कल मिल पाएगा ना, जिसकी कंसिडरेबल रेडियस होगी। अगर ये जीरो हुआ तो पॉइंट सर्कल, उससे कम हुआ तो फिर इमेजिनरी सर्कल मिलेगा। ये तो अंडरस्टैंडेबल सी बात है, हम सर्कल पढ़े। अब हम क्वेश्चन पे आया था, जो हमें क्वेश्चन दिया था। क्वेश्चन है हमारा if the equation alpha Z modulus का स्क्वायर और ये कॉन्जुगेट वगैरह दिया है, तो कहते सर यहाँ से तो कुछ पता नहीं चल रहा। सबसे पहले ये जो ए है जेड मॉडुलस का स्क्वायर को आप जेड जेड कॉन्जुगेट लिख सकते हैं। उसके बाद ये ऊपर वाला जो कॉन्जुगेट है वो आपने ट्रांसफर कर दिया, तो देखिए आप अल्फा कॉन्जुगेट का कॉन्जुगेट करेंगे तो अल्फा, यहाँ पे जेड कॉन्जुगेट, यहाँ पे अल्फा कॉन्जुगेट और यहाँ पे जेड बन जाएगा, प्लस एक डी आ गया इक्वल टू जीरो, ठीक है, ये अपने पास बन गया। अब आप ए से डिवाइड कर दीजिए ताकि इसका कॉफिशिएंट वन बन जाए, वो डिवाइड करना बहुत जरूरी है। अल्फा बाय ए आ गया, ये जेड कॉन्जुगेट आ गया, ये उल्टा लिखा हुआ, पिछली वाली क्वेश्चन में जेड आगे लिखा था और जेड कॉन्जुगेट बाद में था, तो ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे अल्फा कॉन्जुगेट बाय ए आ गया, साथ में जेड आ गया, प्लस डी बाय ए बन गया, है ना। अब आप देखिए सेंटर अगर हमसे पूछता, हालाँकि पूछा नहीं है, बट सेंटर पूछता तो जेड कॉन्जुगेट के कॉफिशिएंट का नेगेटिव होता, बट हमसे पूछा है कि रिप्रेजेंट्स अ सर्कल, ठीक है, सर्कल कब रिप्रेजेंट करेगा, तो ऑब्वियस सी बात है सर्कल के लिए जो रेडियस है वो उसके अंदर वाला जो पार्ट है रूट के अंदर वाला वो पॉजिटिव होना चाहिए। तो इन दोनों का प्रोडक्ट कर देते हैं, alpha alpha conjugate A A minus ये वाला पार्ट होता है ना minus B, that is D by A, this should be greater than zero अगर हमें कंसिडरेबल रेडियस का सर्कल चाहते हैं। ऑब्वियस सी बात है कि ए जीरो नहीं होना चाहिए, वो तो हमें वैसे ही दिख रहा है, ठीक है, A cannot be equal to zero, वो क्वाइट ऑब्वियस है, वैसे ही देख के ही पता चल रहा है। अब यहाँ पे आ गया आपके पास alpha alpha conjugate alpha modulus का स्क्वायर होता है, ठीक है, और ये अपने पास यहाँ पे कॉन्जुगेट नहीं है, मतलब डिवीजन में है, ठीक है, इसको मैं सही कर देता हूँ, लेट मी करेक्ट इट, ये डिवीजन में है, मतलब ऐसे करके है, ऐसा एक ए है ना, तो ए स्क्वायर हो गया ओवर, minus D by A हो गया ग्रेटर देन जीरो। अब तो बस एलसीएम लेना है हमने, तो ये यहाँ पे मैंने क्या डाल दिया, अल्फा की पावर अल्फा डाल दिया भाई, तो अल्फा स्क्वायर हो गया मॉडुलस का, तो अल्फा मॉडुलस का स्क्वायर माइनस ए डी आ जाएगा, तो that is greater than zero. तो अल्फा मॉडुलस का square minus A D is greater than zero and A जो है वो जीरो नहीं हो सकता, ये बात तो पक्की है। तो क्लियरली आप देख सकते हैं आपकी जो ऑप्शन नंबर वन है, है ना, वो आपका सही आंसर होगा। और क्या, that is going to be your correct answer, और ऑप्शन तो कोई मैच कर नहीं रही, this is the best possible answer, ठीक है। तो ये हमारा आंसर बन जाएगा। तो वेरी इजी हो जाता है क्वेश्चन ऐसा सॉल्व करना अगर आपने ये थ्योरी पढ़ ली है तो। अब ये क्वेश्चन जैसा है ना, तो ऐसे और कई सारे सवाल हैं जो आपको अनअकैडमी के यूए लाइट प्लेटफॉर्म पे मिलते हैं। बेसिकली वो क्या है, उसमें आप टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। मतलब जैसे टेस्टिंग होती है ना, बड़े-बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की टेस्ट सीरीज होती है, तो वैसा ही है अनअकैडमी का ये यूए लाइट का सब्सक्रिप्शन जो है, जिसमें आपको टेस्ट मिल जाते हैं जो कि टॉप एजुकेटर्स के द्वारा बनाए गए हैं, डिटेल सोल्यूशन मिल जाते हैं, डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन मिल जाते हैं, है ना। और ये बहुत कम स-, पैसे पे आपको दे दिया जाता है। तो आप इसको मेरे रेफरल कोड विनीत लाइव के साथ एक्सेस कर सकते हैं। जब आप अनअकैडमी की प्रोफाइल पे उधर जाएंगे ना ऐप में, तो आपको वहाँ पे यूए लाइट का टैब दिखेगा, तो वहाँ से आप इसकी और डिटेल्स भी जान सकते हैं। बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस इसमें क्यूरेट किए गए हैं टॉप एजुकेटर्स के द्वारा बेस्ड ऑन their experience, और ऐसे कई सारे सवाल हैं जो आपको वहाँ पे मिल जाते हैं। उसके अलावा, अ, मैं आपको स्पेशल क्लासेस के थ्रू, जो कि फ्री है एकदम, इनके थ्रू हम, अ, पी वाई क्यू सॉल्विंग तो कर ही रहे हैं ना, आप इनमें भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ये आपको मेरी प्रोफाइल पे मिल जाएगा, इसमें हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, है ना। और, अ, रेगुलरली क्लासेस हो रही हैं, continuously we are trying to bring in more and more problem solving sessions, ताकि आपकी jee main में हेल्प हो सके, ठीक है। तो जो भी बच्चे, अ, टेस्ट सीरीज़ ढूंढ रहे हैं तो उनके लिए यूए लाइट का जो प्लेटफॉर्म रहेगा, सब्सक्रिप्शन रहेगा, वो बढ़िया रहेगा। अगर आप मान लीजिए कहीं कोचिंग में हैं और आप पूरा अनअकैडमी सब्सक्राइब नहीं करना चाहते तो आप ये यूए लाइट का सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं और इससे आपकी टेस्टिंग अच्छी ले-, हो जाएगी, ऑल इंडिया लेवल पे आपको टेस्ट मिल जाते हैं, ठीक है। और बाकी हम तो अपनी तरफ से आपको प्रैक्टिस करवा ही रहे हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस चल ही रहे हैं, तो हमारे साथ जुड़े रहें और इस चैनल पे भी बहुत सारी चीज़ें आती रहेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब रखें, ठीक है। तो हम मिलेंगे बहुत जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें और कभी भी मन में कोई भी किसी तरह की नेगेटिव थॉट ना लाएं। Alright, thank you, bye bye and all the very best.